हेलो दोस्तों, welcome back to YouTube channel RD classes. दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे आपके उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपने देखा आपकी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती चल रही है और इसमें साठ पैंसठ कट ऑफ आने के बाद अब यहाँ पर सीधा सीधा सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस का रास्ता खुल गया है। उसी के साथ थर्ड काउंसलिंग का भी रास्ता खुल गया है। तो अब इन दोनों जो भी कैंडिडेट इस दोनों के अंतर्गत आते हैं उन्हें अपनी फ़ाइल तैयार करनी है और उस फाइल में आपको एक ओरिजिनल फाइल और उसकी दो जीरोक्स कॉपी की फाइलें तैयार करनी है। ठीक है, तो एक जीरोक्स, एक दो जीरोक्स और एक ओरिजिनल। ठीक है, तीन फाइलें आपको तैयार करनी है। ये जो आप देख रहे हैं ये ओरिजिनल फाइल है। ओरिजिनल फाइल का ये पहला पेज है जिस पर हमें क्या लिखना है। तो हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं आज वो आपकी दोनों फाइलों में, यानी कि ओरिजिनल और फर्स्ट सेकंड फाइल में कौन-कौन से documents लगाना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि बहुत सारे बच्चों का कहना है कि चरित्र प्रमाण पत्र लगाएँ या ना लगाएँ, डीडी पुराना चल जाएगा या नया चलेगा। तो जैसे जैसे हमारा जो जो documents आएगा हम उसकी चर्चा उसको बताते जाएंगे, कौन सा वैलिड है, कौन सा बनवाना है, कौन सा नहीं बनवाना है। ठीक है दोस्तों, और सबसे बड़ी बात, ये जो वीडियो है जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो सिद्ध होने वाला है, क्योंकि जो काउंसलिंग है अगर आपको कहीं रोक दिया गया है किसी कागज़ की वजह से, तो आपको ये जो वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो आपको समझ में आ जाएगा कि वो documents कौन सा है जिसकी वजह से आपको रोका जा सकता है। ठीक है, तो सबसे पहले बात करें तो ये देखिए फाइल तीन हमने बनाई हुई है। ये जो सबसे पहले फाइल है ये सबसे ओरिजिनल जो फाइल है उसका कवर पेज है। यहाँ पर लिखा है ओरिजिनल documents जो फाइल है उसका कवर है ये। और कवर पर क्या लिखा हुआ है देखिए, हमने प्रिंट करके ये लिखवा रखा है। क्या यहाँ पर देखिए, आवेदित पद उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती लिखी जाएगा। आवेदित पद, जनपद, जिस जनपद में आपको अलॉटमेंट हुआ है, सीट जहाँ भी मिली है, मतलब जिस जनपद से आपका सिलेक्शन हुआ है, जहाँ आपको काउंसलिंग करानी है, उसी जनपद का नाम लिखना है। आप किसी भी जनपद से बिलोंग करते हैं कोई मतलब नहीं। सूची क्रमांक, ये आपको जब आप जाएंगे तो वहाँ पर आपका जिस दिन आपकी काउंसलिंग होगी तो वहाँ पे आपका नाम लिखा होगा, उसके आगे सूची क्रमांक लिखा होगा, कौन से नंबर पे है आपका, तो वो चीज़ आप पे लिखनी है। यहाँ पर आपको अपनी रजिस्ट्रेशन संख्या लिखनी है, यहाँ अपना नाम लिखना है, अपने पिताजी का नाम, मतलब ये चीज़ें आपको सारी लिखनी है। अगर आपके पास, अ, ये प्रिंटेड नहीं है तो फिर आप क्या करेंगे, आवेदित पद लिखेंगे और अपना पेन से लिख देंगे। पेन से जनपद लिखेंगे, पेन चीज़ पेन से ही सूची क्रमांक, मतलब क्या क्या लिखना है ये देख लो। ये पेन से भी लिख सकते हो आप, ठीक है, एक कागज़ लिख चिपका के उसके ऊपर लिख देंगे। आ, उसके बाद आपका लिंग, पुरुष हैं, किस जात वर्ग, जाति वर्ग से विशेष करके आते हैं आप, अपना स्थायी पता, वर्तमान पता, थाना सहित लिखना है दोनों ही, ठीक है। तीसरा, वर्तमान पता में जहां आप रह रहे हैं उसमें, अ, वो पता पता आएगा, जैसे कि आप कहीं बाहर रह रहे हैं या फिर आपका जो पोस्टल एड्रेस है कोई चेंज है, आप वहाँ अपने स्थायी पता पे नहीं दूसरी जगह चाहते हैं, वो इन्फॉर्मेशन उसके लिए होता है। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर भी बताना है, कितना मोबाइल नंबर आपका, ठीक है, ये चीज़ें आ जाएगी। जब आप काउंसलिंग कराने जाएंगे तो ये आपको साथ में ले जानी है, ठीक है। दूसरा, फाइल नंबर वन बहुत ही इंपॉर्टेंट फाइल है, जीरोक्स फाइल में फाइल नंबर वन बहुत इंपॉर्टेंट है। रीज़न क्या है, इसमें डॉक-, आवश्यक documents इसी में लगने हैं। जैसे अगर ओरिजिनल करेक्टर की बात करें तो ओरिजिनल वाला जो करेक्टर है वो इसी फाइल में लगता है, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें lifafa, तो दो सॉरी तीन लिफाफे भी इसी फाइल में लगेंगे। और अगर चौथी बात करें तो फ़ोटो की बात करें तो फ़ोटो भी इसी फाइल में लगते हैं। तो फाइल वन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है। जो आपने पहले लिखे थे वो ही प्रारूप पूरा यहाँ लिखना है। जैसे देख रहे हैं आप, ये हमारी जीरोक्स फाइल नंबर वन, ठीक है। तो ये आपने लिखना नहीं है, आपको क्या लिखना है यहाँ पे एक बार लिख लेना फाइल नंबर वन, जैसा कि इस पे लिखा हुआ है, ठीक है। ये तो हमने ऊपर से ओवरराइट किया हुआ है, ठीक है। ये जो आप देख रहे हैं ना, ये जो फाइल है वो इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर के सापेक्ष बनाई गई है, ठीक है। जो इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर में काउंसलिंग करा चुके हैं उसके अकॉर्डिंग। चलिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो ये आप जैसा पहले लिखा हुआ था वैसे ही लिख देंगे, ठीक है। ये वो लोग जो जब काउंसलिंग होगी तो वो आपके फाइल पे ये नंबरिंग डालेंगे, ठीक है। ये सेम हो गई file two. Same file three का कवर पेज रहना है, सॉरी फाइल टू जीरोक्स के हिसाब से, तो टोटल तीसरी फाइल है, लेकिन जीरोक्स पे फाइल नंबर टू लिखना है। यहाँ पे देखो, आप, आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर लिखा भी है, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है इस तरह से फाइल नंबर दो, तो वो खुद लिख देंगे फाइल नंबर दो कौन सी है, बस आपको documents इसी के अकॉर्डिंग लगाने हैं, ठीक है। तो सेम रहेगा इस पर भी मोबाइल नंबर तक लास्ट। अब आ जाइए बात करते हैं एक एक करके। तो जो अपनी ओरिजिनल documents की फाइल आएगी उसका सबसे पहला जो ओपन करते ही खुलने वाला है वो होगा आपका आवेदित फॉर्म, मतलब कह सकते हैं इसको जो आपने जिला अलॉटमेंट हुआ था, डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट जब आप फॉर्म भरा था आपने, वो है। देखिए सबसे ऊपर आपको कौन सा लगाना है, डिस्ट्रिक्ट चॉइस अलॉटमेंट फॉर्म, ठीक है। जब आपने अपने डिस्ट्रिक्ट भरे हुए थे, जैसे कि देखो ये जो पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट आपसे भरवाए गए थे, वो फॉर्म सबसे ऊपर आपको लगाना है, समझ गए। देखिए ये वही फॉर्म है जिसमें पचहत्तर ज़िले भरे गए थे। तो सबसे शुरुआत में पहले पेज पर पहला पेज, दूसरा पेज और तीसरा पेज, तीनों पेज इस पर पचहत्तर जिलों वाले आपको लगाने हैं। उसके बाद आपको डीडी, देखिए बहुत सारे बच्चों का पूछना था कि सर डीडी किस नाम से बनेगा, कितने का बनेगा, क्या क्या सिस्टम है। तो ये जो डीडी है आपका, ये जो बनने वाला है वो बनेगा आपका सचिव यूपी बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज के नाम से, ठीक है। जो आपका बनना है वो आपका बनना है फाइव हंड्रेड रुपीज़ का, ठीक है, डीडी। तो आप इसको बनवा लेंगे। उसके बाद यहाँ पर डीडी किसके बाद लगेगा, आपके फॉर्म जो आपने डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट फॉर्म भराया था उसके तुरंत बाद आपको डीडी लगाना है। उसके बाद शपथ पत्र, बहुत ही इंपॉर्टेंट, कई बच्चों का क्वेश्चन रहता है कि सर ये शपथ पत्र, देखिए अगले पेज पर ये फाइल में ही लगे हुए हैं सारे, इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर के अकॉर्डिंग है। तो यहाँ पर आपको जो शपथ पत्र है वो न्यू बनवाना है। कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर जो हमने पहले जून जुलाई जून में जो हमारा काउंसलिंग हुई थी उस टाइम बनवाया था वो चल जाएगा। तो दोस्तों आपको बताना है वो आपका नहीं चलेगा, ठीक है। आपको शपथ पत्र है वो नया बनवाना पड़ेगा और जिस ज़िले में आप ज़िले में आपकी काउंसलिंग है उसी ज़िले के प्रारूप के अकॉर्डिंग आपको ये दोबारा बनवाना है सबको, ठीक है। तो प्रारूप की बात करें तो ये आपको प्रारूप खुद नहीं लिखना है, प्रारूप का जो उसी ज़िले में मिल जाता है, आप कचहरी तहसील जाएंगे तो वहाँ आपको मिल जाएगा। सिर्फ आपको बताना है कि किसके लिए आपका शपथ पत्र बनना है, वो खुद बना के दे देंगे, ठीक है। इसके बाद आपको अपना आईडी प्रूफ, जो भी आप, हाँ यहाँ आईडी प्रूफ से मतलब बच्चे काफ़ी कहते हैं कि सर हमारा वो लगा था आप वो लगा दें। तो दोस्तों आईडी प्रूफ चेंज आप कर सकते हैं, ये चयन, चयन समिति होती है जो उस पर डिपेंड भी करता है। अगर आप बदलना चाहते हैं तो एक बार कंफर्म कर लें, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, बदल भी जाता है, ठीक है, आईडी प्रूफ। उसके बाद आपको अपना प्रमाण पत्र कौन सा लगाना है, जाति प्रमाण पत्र, ठीक है। इसमें ही जाति प्रमाण पत्र में तुरंत आगे आपको लगाना पड़ेगा आपका निवास प्रमाण पत्र सबसे। तो पहले आपको जाति लगाना है, जो कि जिस तरह से आप देख रहे होंगे ये जाति प्रमाण पत्र है। इसके बाद आपका निवास प्रमाण पत्र है, ये देखिए। अब बात करते हैं जाति और निवास कब के वैलिड हैं। देखिए इन्होंने यहाँ पर 2016 के लगाया हुआ है। जो जाति और निवास हैं वो आप अपने अकॉर्डिंग, जैसे हम अपनी परिस्थिति के अकॉर्डिंग लगाएंगे। कैसे, 2018 यानी 22/12/2018 से पहले का है अगर आपके पास तो आप उसको लगा दीजिएगा। और अगर वो ज़्यादा पहले का है, जैसे कि 2011 का है, 12 का है, तो आप क्या करें कि जो 2011-12 के हैं उसके साथ साथ नए भी बनवा लें, अगर हैं तो अच्छी बात है, नहीं है तो बनवा लें, तो वो ही दोनों लगा दें, और नहीं है तो एक ही लगा देंगे तो भी, जब तो हमने बताया ना अपनी परिस्थिति के अकॉर्डिंग। और जिनके पास ऐसा नहीं है तो उनके पास जो भी है, मतलब चाहे 2018 का है चाहे 20 का है, मतलब कभी का सही, वो आप इसमें लगा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें आपको, उसके बाद जब आपके जाति और निवास लग जाएंगे फिर आपको लगाना है अपना Super TET का, मतलब Super TET का जो आपका प्रिंटेड था वो ही लगाना है आपको, नेट की कॉपी। उसके बाद आपको UP TET, ठीक है, UP TET का लगाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको हाई स्कूल की मार्कशीट लगानी है, ठीक है, इंटर की हाई स्कूल की सनद अगर आपकी अलग-अलग है, अगर एक ही है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, अगर अलग-अलग हैं तो आप पहले हाई स्कूल की मार्कशीट फिर सनद लगाएंगे। इसी तरह से फिर इंटर की मार्कशीट, ठीक है, और ये देख रहे हैं आप, और उसके बाद इंटर की सनद लगा देंगे। ग्रेजुएशन की मार्कशीट लगाएंगे, फर्स्ट ईयर की, फिर सेकेंड ईयर, फिर थर्ड ईयर, जितने भी आपके ईयर हैं ग्रेजुएशन में वो सारी मार्कशीट लगाएंगे। उसके बाद उसकी डिग्री लगाएँगे, चाहे वो कोई भी हो। अगर ओरिजिनल डिग्री है तो ठीक है, अगर ओरिजिनल नहीं है तो आप इसकी प्रोविजनल भी बनवा के लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको अपनी डिग्री या डिप्लोमा जो भी आपने B Ed, B T C, D L Ed जो भी किया हुआ है वो आप यहाँ पे लगाएँगे। और उनकी मार्कशीट फर्स्ट ईयर की या फर्स्ट सेमेस्टर की जो भी हो, सेकेंड ईयर सेकेंड सेमेस्टर जो भी होता है, थर्ड सेमेस्टर फोर्थ सेमेस्टर सारे लगा देंगे। उसके बाद आपको लगाना है उसका सर्टिफिकेट, ठीक है, डिग्री यानी कि आपने जो डिप्लोमा किया है उसकी डिग्री। अब बात करते हैं हम यहाँ पे फाइल वन की हो गई। अब फाइल जो ओरिजिनल वाली थी उसकी हो गई। फाइल वन बड़ा ध्यान से आपको देखनी है। फाइल वन में आपको क्या करना है, कवर पेज है ये, उसके बाद उसके लेफ्ट साइड में उसी कवर के आपको तीन लिफाफे प्रिंट करने हैं, मतलब पिंच करने हैं यहाँ पे, और आपको चार फोटो लगाने हैं यहाँ पे। इन पे टिकट जो है 25 या 30 की आपको लगानी है, प्रत्येक पर 25-25 की या 30-30 की लगा सकते हैं। 25-25 की तो ठीक है, अगर कहीं नहीं मिलती है 25 की तो 30 की भी लगा सकते हो, ठीक है। उसके अलावा अब ये इंपॉर्टेंट चीज़ और है इसमें फाइल वन में, ये आपको मिलेगा फॉर्म वहीं जब आप काउंसलिंग कराने जाएँगे तो कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी एटा का है, और वो आपका जहाँ का भी होगा वहाँ का आपको वो वहाँ मिल जाएगा अपने डिस्ट्रिक्ट के नाम से। तो सबसे पहले फाइल वन में सबसे ऊपर यही लगेगा। उसके बाद जो आपका जनपद अलॉटमेंट के लिए आपने जो चॉइस फिलिंग की थी तो वो चॉइस फिलिंग आपको लगाना है, choice filling form, district choice filling form, ठीक है, ये तीनों पेज लगाने हैं। उसके बाद आपको डीडी लगाना है, ठीक है। उसके बाद आपको अपना शपथ पत्र लगाना है, उसके बाद आपको आईडी प्रूफ लगाना है, उसके बाद जाति, निवास, और इसके बाद यहाँ पर एक करेक्टर ओरिजिनल लगाने हैं, फाइल वन में ओरिजिनल करेक्टर, ठीक है। लेकिन इसमें एक कन्फ्यूजन ये है कि कई कई डिस्ट्रिक्ट में ये जो करेक्टर है वो बीआरसी पर जमा हुआ है, यानी यहाँ पे लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो अगर ऐसा है तो वो डिस्ट्रिक्ट पे जब काउंसलिंग होगी तो वहाँ आपको पता चल जाएगा। बस बेसिकली आपको फाइल वन में उन्हें लगा देना है, ठीक है। उसके बाद Super TET का, और उसके बाद सारे सेम है जैसे कि फाइल वन में थे, ओरिजिनल फाइल में सारे के documents आपके डिग्री, ग्रेजुएशन जो भी है आपका डिग्री तक लग जाएँगे, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप लगाएँगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब फाइल टू की बात करें तो फाइल टू में आपको कुछ नहीं करना है। जो भी ओरिजिनल documents में लगी हुई थी, जैसे कि सबसे पहले आपका लगा हुआ था जनपद फिलिंग वाला फॉर्म, उसके बाद जो आपका लगा हुआ था वो आपका लगा हुआ था ड्राफ्ट, उसके बाद लगा हुआ था आपका शपथ पत्र। तो इसके अकॉर्डिंग फिर अपने हाई स्कूल इंटर ग्रेजुएशन करके लगा देंगे सारे, जिसके लिए से सिर्फ फाइल वन में इंपॉर्टेंट चीज़ थी, इसमें फ़ोटो वाला, इंपॉर्टेंट था, lifafa वाला इंपॉर्टेंट था, उसके बाद जिला स्तर से मिलने वाला वो फॉर्म था और करेक्टर ओरिजिनल, यही इंपॉर्टेंट थी। बाकी के इसके अलावा सारी की सारी चीज़ें फाइल टू में फोटोकॉपी के रूप में लगाई जाएंगी। ठीक है दोस्तों, तो ये था आपका एक अच्छा वीडियो जिससे आपको कंफर्म हो गया होगा कि किस तरह से आपको फाइल तैयार करनी है। बाकी अगर कोई आपका डाउट है तो आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और बाकी की जो एक लिंक हमने प्रोवाइड कराई हुई है कमेंट बॉक्स में, आप उससे ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का।